अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो हमने ये डिश बनाई है, देखने में तो ये आपको manchurian ही लग रही होगी। उसी टाइप की हमने जो सर्दियों में सब्जियां चल रही हैं उनको मिलाकर बनाई है और ये बहुत ही ईज़िली और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो यहाँ पर हमने लिया है गोभी, बंद गोभी ली, वो हमने फूल गोभी ली है और यहाँ पर शिमला मिर्च, प्याज ली है और गाजर जिसको हमने अच्छे से छील लिया है और लिए हैं दो हरी मिर्च और अदरक। तो यहाँ पर हमने प्याज, हरी मिर्च और अदरक तो हटा दिया है और शिमला मिर्च भी, और ले लिया है एक बहुत बारीक वाला ग्रेटर और इसमें इस तरह से गोभी को घिस लेना है। ये बहुत ही ज़्यादा अलग तरीके के manchurian बनाएंगे हम और इसमें सब सब्जियां भी यूज़ हो जाती हैं। आपकी वो मर्ज़ी है कि आप इसमें कौन सी सब्ज़ी डालना पसंद करते हैं, कौन सी नहीं, कौन सी आपको अच्छी लगती है। तो इस तरह से ये गोभी ग्रेट हो चुकी है और इस तरह से ही ये हम एक हमने बड़ी सी गाजर ले ली थी, इस तरह से इसको ग्रेट कर लेंगे। बस याद रखें कि इसको बहुत महीन जो पतला वाला होता है उसी से ग्रेट करें। तो यहाँ पर हमने आलू भी लिया है, ये बॉईल किया हुआ आलू है, इसको भी इसी तरह से ग्रेट कर लेंगे। आपने देखा होगा manchurian में आलू नहीं डलता, मगर जो हम बनाने जा रहे हैं आज वो बहुत ही नई डिश है और आपको इंशाल्लाह बहुत पसंद आएगी। बस इनको इस तरह से हाथ से मिला लेना है, ये बाइंडिंग होने लगेगी। और यहाँ पर हमने ली है ये एक कटोरी उबली हुई मटर। मटर बहुत ज़्यादा चल रही है और मटर के फ़ायदे भी बहुत हैं खाने के। तो इस तरह से आप हाथों से इसको मैश कर लीजिए, बहुत ही ईज़िली ये मैश हो जाते हैं और इनको अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। और यहाँ पर हमने एक लिया है चॉपर। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो आप मिक्सी के जार में भी इसको दरदरा सा पीस सकते हैं। तो यहाँ पर जो हमने दो हरी मिर्च ली थी वो उनको इस तरह से काट लिया है और अदरक को भी इस तरह से काट के इसमें मोटा-मोटा सा डाल देंगे। इसी तरह से हमने जो ये प्याज ली थी इस तरह से ही इसके भी मोटे-मोटे से पीस बनाकर इसमें डाल देंगे। एक मीडियम साइज़ की प्याज है ये, बस इस तरह से इसमें डाल देंगे। और यहाँ पर जो हमने शिमला मिर्च ली है, आधी हम इसमें चॉपर में यूज़ करेंगे और आधी हम बाद में यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर हमने आधी शिमला मिर्च ले ली है, उसके बीज हटा दिए हैं और इस तरह से इसको भी मोटा-मोटा सा इसमें डाल देंगे। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है डिश। और बस इसमें लगा देंगे कैप इसका और इसको चॉप कर लेंगे।
ये देखिएगा, ये जब इस तरह से चॉप हो जाए तो इसमें हम डाल देंगे एक कटोरी चावल, जो हमारे रात के बचे हुए चावल हैं बॉईल किए हुए। अगर आप नहीं डालना चाहते तो आप नहीं डालें। हमारे पास बचे हुए थे और इसका अलग ही टेस्ट आता है इसमें। जब हम ये डिश खाते हैं तो ऐसा लगता है जैसे हम फ्राइड राइस के साथ ये चीज़ खा रहे हैं। तो यहाँ पर हमने ये मिक्स कर दिया है और ये जो हमने पहले से मिक्स करके रखा है इसमें ही ये हम सब डाल देंगे। जो हमने ये चॉप की है इसमें डालकर मिक्स करेंगे और इसमें डाल देंगे आधा आधा कटोरी सूज, सूजी और थोड़ा सा हरा धनिया। सूजी हमने इसमें जो ये डाले हैं सामान, इनका जो है पानी ये आराम से सोक कर लेगी, इस वजह से हमने इसमें सूजी डाल दी है। इसमें पानी का बिल्कुल भी यूज़ ना करें। आपने देखा होगा manchurian बनाते हुए मैदे और कॉर्नफ्लोर का यूज़ करते हैं, हमने इसमें बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। हमने इसको सूजी से बनाया है, हमने इसमें से कुछ भी इंग्रेडिएंट नहीं डाला जो नुकसान दे। तो यहाँ पर हमने थोड़े से चिली फ्लेक्स और ऑर्गेनो डाल दिया है। ये डालने से इसका टेस्ट अलग ही आता है। और यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग हमने नमक डाल दिया है, वन चम्मच यहाँ पर नमक डाल दें। और हाफ टेबल स्पून हमने डाल दी है काली मिर्च पाउडर और हाफ टेबल स्पून ही हमने पिसी हुई मिर्च डाल दी है। और यहाँ पर थोड़ा सा सोडा भी डाला है, मीठा सोडा खाने वाला, दो चुटकी के बराबर। और बस इसको अब हम हाथ से मिक्स कर देंगे। ये अलग तरीके के बहुत ही अच्छे manchurian बनकर तैयार होते हैं। आप चाहें तो इस तरह से जब हम बॉल बनाकर दिखाएंगे आपको तो आप इसको इस तरह से फ्राई करके स्नैक भी बना सकते हैं और चाय के साथ इनको आराम से खा सकते हैं। तो ये देखिएगा कितने अच्छे से बाइंडिंग हो रही है। तो जब यहाँ पर हमने तेल रख दिया है, ये अच्छे से गर्म हो चुका है। आप चाहें इनको शैलो फ्राई करें, डीप फ्राई करें, वो आपकी मर्ज़ी। तो यहाँ पर हमने शैलो फ्राई किया है। इस तरह से बस इसकी गोल गोल बॉल बनाकर फ्राई कर लेंगे। ये बहुत ईजिली फ्राई भी हो जाती हैं और जब ये एक तरफ से सिक जाएं तो इनको दूसरी तरफ से पलट दें। फ्रेंड्स, आपको याद दिला दें, अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दें, सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे कि हमारी रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो यहाँ पर ये अच्छे से नीचे से फ्राई हो चुके हैं, तो अब इनको हम पलट देंगे। इस तरह से सब ये पलट दें और ये अच्छे से सिक चुके हैं। मीडियम हाई फ्लेम पर ही इनको पकाना है जिससे कि ये अंदर तक अच्छे से सिक जाएं।
और जब ये पक जाए बस इनको बाहर निकाल लेंगे। तो यहाँ पर हमने एक ऐसी छलनी ले ली है जिसमें इसको हम रख देंगे, जिससे कि जो भी इसमें ऑयल हो वो सब निकल जाए। आप चाहें तो इसको इस तरह से भी खा सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो बस इस तरह से ही हम सब फ्राई कर लेंगे। और फिर हमने फ्राई करने के बाद यही पैन ले लिया है, इसमें डाल देंगे दो चम्मच ऑयल। तो ये देखिएगा सब फ्राई हो चुके हैं, आप चाहें तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं। तो ये जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें हमने डाल दिया है आठ से दस लहसुन की कलियाँ काट कर, बहुत बारीक काट कर इसमें डाल दी। और जब ये अच्छे से पक जाएं, थोड़ी सी पिंक हो जाएं, तब इसमें हमने ये शिमला मिर्च और प्याज डाल देनी है। आधी शिमला मिर्च है ये जिसको हमने बारीक काट लिया था, और ये आधी प्याज है। तो यहाँ पर हमने ये कॉर्नफ्लोर लिया है दो चम्मच, इसमें हम पानी डालकर इस तरह से इसका पेस्ट बनाकर रख लेंगे। यहाँ पर ये अच्छे से पक चुकी हैं प्याज और शिमला मिर्च, इनको अच्छे से फ्राई कर लेना है पहले। जब ये 80% तक अच्छे से पक जाएं तब इसमें हम डालेंगे हाफ टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर और इसको अच्छे से चला लें। फिर इसमें हम डालेंगे सोया सॉस। अगर आपके पास डार्क वाली है तो आप कम डालें। तो यहाँ पर हमने ये दो चम्मच भरकर सोया सॉस डाल दी है और थोड़ा सा इसमें डालेंगे केचप। केचप से अलग ही इसमें टेस्ट आता है। तो यहाँ पर जो है हम ये सॉस बना रहे हैं जो इसके ऊपर डलेगी। तो इस तरह से ये अच्छे से भुन चुका है। और यहाँ पर जो हमने कॉर्नफ्लोर का घोल बनाकर रखा था वो इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे चम्मच से। और आप यहाँ पर जितना भी लिक्विडी बनाना चाहते हैं उसमें इसके हिसाब से आप पानी डाल सकते हैं। अगर आप खुश्क खाना चाहते हैं, ड्राई खाना चाहते हैं तो आप उसके हिसाब से पानी कम ही डालें, नहीं तो आप इसमें दो कटोरी पानी डालकर इसको लिक्विडी बना सकते हैं। अभी डाल सकते हैं, बाद में डालेंगे तो ये ख़राब हो जाएगा। तो इसको ये देखिएगा ये गाढ़ी हो चुकी है इसकी सॉस अब। तो यहाँ पर हमने डाला है नमक। नमक देखकर ही डालें क्योंकि सॉस में नमक होता है सोया सॉस में, इस वजह से। और फिर जो हमने manchurian वो बना कर रखी है बॉल सब्ज़ी की, उसमें भी नमक है, तो इसमें बस थोड़ा ही नमक डालें और ये अच्छे से पक चुकी है। अच्छा, और यहाँ पर गैस हमने बंद कर दिया है। एक ले लिया है बॉल। इस तरह से ये जो हमने बॉल बना कर रखी थी इस तरह से ये सब लगा देंगे।
तो यहाँ पर ये देखिएगा हमने लगा दी है और इसके ऊपर ये डाल देंगे जो हमने सॉस बनाकर रखी थी। गरम गरम ही ये सॉस इसके ऊपर डाल दें और फिर लें एक नए तरीके के manchurian का मज़ा। तो यहाँ पर ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है ये रेसिपी। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जाकर हमें ज़रूर बताइएगा। आपको देखने से ही लग रही होगी कि ये कितनी टेस्टी बनी है और इसके बॉल एकदम नर्म है। एक बार इस मेरे कहने से आप ज़रूर बनाकर खाइएगा, आप इसको बहुत ही पसंद कर। तो ये डिश आपको देखने में लग रही होगी कितनी शानदार बनकर तैयार हुई है। आप इसको इजीली बना सकते हैं और सब सब्जियां आराम से खा सकते हैं, बच्चों को भी खिला सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।